हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, ज़बरदस्त होंगे। बच्चों, झारखंड पुलिस की बात कर रहा हूं। हालांकि आज झारखंड सियासी हलचल मची हुई है, पर उसको सबको मद्देनज़र रखते हुए, हमें दरकिनार करते हुए हम लोग 4919 वैकेंसी झारखंड पुलिस में सरकार ने निकाली हैं, तो उस पर बात करने आए हैं। और आप सबको मालूम है भैया, ये जो वैकेंसी है इस पे बहुत ज़्यादा फॉर्म नहीं जाते हैं, क्योंकि झारखंड जितना स्टेट है उस हिसाब से फॉर्म जाते हैं। हालांकि बिहार के लोग, वेस्ट बंगाल के लोग, उड़ीसा के लोग थोड़े इंटरेस्टेड रहते हैं झारखंड पुलिस में, पर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं। <clears throat> 4919 कम वैकेंसीज नहीं है झारखंड के लिए। अब अगर मैं बोलूं भैया, यहाँ पर सबसे पहले फिजिकल होता है, तो फिजिकल इनका बहुत आसान है। अगर आप सबसे आसान फिजिकल किसी पुलिस का मानते हो तो आप झारखंड पुलिस को भी उनमें से एक रख सकते हो। तो बच्चे, झारखंड पुलिस के लिए सबसे पहले फिजिकल होगा, फिर आपका एग्जाम होगा और मेडिकल और आपका फाइनल सिलेक्शन। अब यहाँ पर लगातार जिस दिन से मैंने वीडियो बनाई थी, मैं बिल्कुल नहीं चाहता था कि इसका मैं बैच लेकर के आऊँ, क्योंकि बच्चों मैंने उस दिन भी बोल दिया था कि आप फ्री के रिसोर्सेज बहुत सारे अवेलेबल हैं यूट्यूब पर, हमारे ही इस चैनल पर, आप उनसे फ्री भी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे बच्चे लगातार कमेंट में और हमारे कॉलिंग नंबर पे लगातार कॉल कर रहे थे, इस वजह से ये बैच लाना पड़ा अपनी RWA की टीम के द्वारा। और बच्चों, अब आप लोगों को अगर झारखंड पुलिस में <clears throat> डर लग रहा हो एग्ज़ाम का तो बिल्कुल मत डरिएगा, क्योंकि अब ये टीम आपके साथ रहेगी आपके एग्ज़ाम तक। तो बच्चे, हर एक चीज़ जो भी आपके एग्ज़ाम में आएगी उसके हिसाब से आपको पढ़ाया जाएगा। पहले मैं आपको एग्ज़ाम बता देता हूँ। <clears throat> रीजनल लैंग्वेज आती है, रीजनल लैंग्वेज में हम आपको जो पढ़ाएंगे वो सिर्फ हिंदी पढ़ाएंगे, ठीक है। हम आपको हिंदी पढ़ाएंगे, बाकी आपकी रीजनल लैंग्वेजेस और बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन जो लोग हिंदी चुनेंगे वो हमारे साथ रहें, ठीक है। बाकी अगर आप कुछ और चुनते हैं तो फिर आपको अपने तरीके से ही पढ़ना होगा। पेपर टू की मैं बात कर लेता हूं। पेपर टू जो मेन है इसमें, ये तो जस्ट क्वालिफाइंग है। पेपर टू हिंदी, जीएस और मैथ, तीन चीजें आती है। मैं वो यहाँ दिखा देता हूँ कि जैसे ये आपकी रीजनल लैंग्वेज है, 300 मार्क्स की, 100 क्वेश्चन आपको आएंगे, जिसमें एक आपको एक फिक्स मार्क्स लेकर के आने हैं कि इतने ले आए, ठीक है। हालांकि ये जुड़ेगा पर वो बहुत कम जुड़ता है, एक दो अंक मिलता है, कोई ज़्यादा अंक ले आता है तो, तो इसका कोई कोई खास मतलब नहीं है पेपर वन का, पर पास जरूर हो जाना सब, ठीक है। और वो जब आप हिंदी हमसे पढ़ोगे तो निश्चित तौर पर ना केवल पास होगे, बहुत अच्छे स्कोर भी करोगे। अब अगर मैं झारखंड पुलिस में बात करूं जिससे सिलेक्शन होगा, तो वो ये तीन चीजें हैं।
हिंदी, जीएस और मैथ्स। जो आपको हिंदी यहाँ पढ़ाई जाएगी वही सेम हिंदी यहाँ काम आएगी। हिंदी तो फिर आपको एक्स्ट्रा नहीं पढ़नी है। तो हिंदी के आपके 50 क्वेश्चन आएंगे, उन्हीं से ये एग्जाम भी पहले वाला भी अच्छे नंबर्स के साथ आपका पास हो जाएगा। 25 जीएस और 25 मैथ्स, रीजनिंग इसमें नहीं है। तो ये टोटल अगर मैं देखूं तो 100 क्वेश्चंस बन जाएंगे। 100 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का, 1/3 की नेगेटिव मार्किंग, यानी बच्चे 3 नंबर अगर मिलेंगे तो एक कटेगा भी। तो ये आपका Jharkhand Police का पेपर है पूरा। तो यानी आपको जो तैयारी करनी है यहाँ पर हिंदी का, मैथ्स का और तीसरा सब्जेक्ट जीएस, इन तीन सब्जेक्ट पर अगर आप कमांड बना लेते हैं तो फिजिकल ज़्यादातर लोग पास कर ही लेते हैं। इसका एग्जाम में बहुत आसान चीज़ दे रखी है, ठीक है। इनसे आप इस एग्जाम को बहुत ही आसानी से क्वालिफाई कर सकते हो। अगर आप आरडब्ल्यू टीम के साथ जाना चाहते हो तो मैं आपको दिखा देता हूं RWA टीम का कि भाई ये टीम है जिसका हमने एक नाम दिया है RWA के इस बैच का, Jharkhand Police के लिए, क्योंकि आप पुलिस में रहकर तो सेवक ही होते हैं जनता के, तो सेवक बैच नाम रखा है। और बच्चे ये पूरी टीम है RWA की। RWA का कोई भी टीचर जो भी हो, और मैं जिस इस स्टेज से जो भी शब्द बोल रहा हूँ हर एक शब्द को पूरा करने के लिए जान लगा देगा बच्चों, इसका आप विश्वास रखें। जो भी बच्चा इस बैच को परचेज करेगा ये सारी टीम आपसे एक ग्रुप के रूप में भी जुड़ी रहेगी। तो टेलीग्राम ग्रुप पे वो आप जब बैच परचेज कर लेते हैं तो उसके बाद आपको लिंक मिल जाएगा वहीं पर, तो वहाँ आप रोज दिन में 8 से 10 शाम को तो 2 घंटे के अंदर मैसेज भेज सकते हो या अपनी समस्या लिख सकते हो। तो वो आपको किसी तरह से कोई भी समस्या होगी तो आपके सारे टीचर्स उस बैच के अंदर होंगे, ठीक है, आपकी समस्या सॉल्व करने के लिए। इस सेवक बैच का प्राइस, क्योंकि झारखंड में मेरे बहुत सारे गरीब बच्चे रहते हैं, मुझे पता है एसएससी जीडी के बहुत सारे बच्चे झारखंड से पढ़ते हैं, तो हमने वहाँ के लिए एक बहुत मिनिमम प्राइस जो हो सकता है हमसे, शायद ये वो प्राइस है जो आज तक हमने न्यूनतम प्राइसेस अपने यहाँ पर रखे हैं। हमारे आज तक के सारे बैच या तो 500 से 800 के बीच ही रहते हैं बच्चों। तो ये न्यूनतम यानी 500, और 500 में भी न्यूनतम 20% ऑफ कर दिया तो मात्र 399 रुपये में ये बैच आपको मिल जाएगा। इससे सस्ता नहीं हो सकता बच्चों। आपको हर एक सब्जेक्ट, हर एक टीचर मैं आपको दे रहा हूं, तब तक आपके साथ रहेगा जब तक आपका एग्जाम अच्छे से ना कंडक्ट हो जाए।
ठीक है, आपके लिए अगर हमें यूट्यूब पर भी कुछ क्लासेस कंप्लीट सिलेबस होने के बाद रिवीजन के लिए कुछ क्लासेस चलानी पड़ी, वो भी जरूर चलाएंगे, उसकी चिंता आप बिल्कुल ना करें। लाइव क्लासेस, मॉक टेस्ट हर संडे आपको मिलने लगेगा। लाइव क्लासेस तो रहेंगी, ये सारी क्लासेस लाइव होंगी। डाउट ग्रुप आपको मिलने जा रहा है, हर क्लास के क्लास नोट्स आपको मिलेंगे और टीचर सारे एक्सपीरियंस्ड बच्चों रहते ही हैं आरडब्ल्यू पे, इसमें कोई शक नहीं है। ये बैच आप आज से ही परचेज कर सकते हो, पाँच फरवरी से आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी। ये बैच आपको Rojgar with Ankit app, R W app download कर लेना प्ले स्टोर से, उस पर दिख जाएगा। बच्चे परचेज कैसे करेंगे, जैसे ही आप बैच डाउनलोड करते हैं तो ये आपका स्क्रीन खुलेगी, पेड क्लास में जाइएगा, वहां पर सेवक बैच सर्च करिएगा, बहुत सारे बैचेज हैं। सेवक बैच सर्च करेंगे तो फोर डबल नाइन लिखा आएगा, बाई नाउ पे क्लिक करेंगे। Four double nine, three double nine या चार सौ रुपये कैसे बनेगा, तो उसके लिए आपको यहाँ अप्लाई कूपन पे जाके जे एच पी ट्वेंटी लिखना है। थ्री डबल नाइन ये सिर्फ तब तक है जब तक डेमो आपके चलेंगे। डेमो के बाद बच्चों ये आपकी कीमत, इसकी ऐप, इस बैच की कीमत फोर डबल नाइन ही हो जाएगी। ये पाँच सौ रुपये की कॉस्टिंग रखता है, पूरे कंप्लीट बैच की है बच्चों। ऐसा नहीं है कि वो एक महीने की, दो महीने की फीस है, नहीं, क्योंकि मैं भी आपको समझता हूँ, आप भी आर डब्ल्यू ए को जानते हो, समझते हो, बहुत गरीब बच्चा इस, इस प्लेटफॉर्म से पढ़ता है, इस वजह से ही ये ऐसी फीस रखी भी गई है। हर एक टीचर आपके अंत तक साथ रहे और इस फीस में, इस न्यूनतम फीस में, जो शायद इतने की एक बुक आप ले आते हो थ्री डबल नाइन की, उतनी फीस में, और इतने का कोई रिचार्ज नहीं होता एक महीने का, उतनी फीस में आपको एक कंप्लीट बैच दिया जा रहा है, जिसमें आपके टीचर्स तीन महीने तो आपको लगभग रेगुलर पढ़ाएंगे, रोज छः सात क्लासेस। क्लासेस दिखा देता हूँ, ये क्लासेस का टाइम टेबल है, नोट कर लीजिए। इसके बाद कोई वीडियो नहीं बनेगा बैच पर, सीधा सीधा क्लासेस स्टार्ट होंगी पाँच फरवरी से। ये पहली तीन क्लासेस यूट्यूब पर रहेंगी, पहली तीन जो demo one, demo two, demo one, two and three, ये यूट्यूब पर, बाद में ऐप पर डल जाएंगी, ठीक है। लेकिन उसके बाद चौथी क्लास सिर्फ ऐप पर चलेगी। तो अगर आपको लगता है कि ये टीम कैसा पढ़ाएगी मुझे नहीं पता, तो आप अपने पैसे बिल्कुल खर्च ना करें। जब ये पाँच फरवरी से क्लासेस स्टार्ट हो जाए और आप एक एक टीचर को परख लो, देख लो, तब ये क्लास परचेज कर सकते हो, उससे पहले नहीं। तब भी आप अपना कूपन कोड यूज कर पाओगे थ्री डबल नाइन वाला, ठीक है। J H P Jharkhand police twenty.
बिना स्पेस के कूपन कोड में डाल देना। हिस्ट्री नौ बजे से केसपाल सर करा रहे होंगे, पॉलिटी पारुल मैम एक बजे से करा रहे होंगे, हिंदी नीरज सर दो बजे से करा रहे होंगे, ज्योग्राफी तीन बजे से करा रहे होंगे अरुण सर, और मैथ्स चार बजे से करा रहे होंगे आपके ये शोभित बंधु सर, और साइंस आपके राहुल पालीवाल सर पाँच बजे से करा रहे होंगे। इकोनॉमिक्स ये बाद में शुरू होगी क्योंकि अभी बहुत सारी क्लासेज हो जाएंगी अगर मैं इसको भी शुरू कर दूं तो। तो जब कोई सा एक सब्जेक्ट जीएस का खत्म हो जाएगा, पॉलिटी या ज्योग्राफी या हिस्ट्री की जगह आपकी इकोनॉमिक्स चल जाएगी जो पहले खत्म होगा। ठीक है, तो बच्चों ये सेवक बैच की पूरी टीम मैंने आपको बता दी है। शायद ये टाइम अभी थोड़ा बदल सकता है मेरे ख्याल से, क्योंकि दो बजे सर की क्लास होती है, है ना जीडी में, तो ये टाइम शायद बदलेगा। ठीक है, तो फिर उस हिसाब से बता दिया जाएगा, कोई बात नहीं। टाइम टेबल आपको अपने बैच परचेज करते ही सब कुछ नज़र आ जाएगा। एप्लीकेशन में भी टाइम टेबल हम लोग डाल देते हैं ताकि आप ये स्क्रीनशॉट लेके भी रख लीजिए वैसे। ठीक है बच्चों, ये जानकारी आप तक देनी थी। और अगर आपको फिर भी कोई समस्या लगे तो आपको हमारा हेल्पलाइन नंबर याद होगा, नहीं याद है तो लिख लीजिए। इस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हो कोई समस्या है तो। ये कॉल है जो सुबह नौ बजे से सिक्स पी एम तक चालू रहेगा। आपकी कोई भी समस्या है, कोई भी सुझाव है तो आप हम तक पहुंचा सकते हो बच्चों। ठीक है, चलिए ओके, नमस्कार, धन्यवाद।